साथियों, कहते हैं कि लक्ष्मी जी का जो रास्ता है वो सरस्वती जी के साथ से होके जाता है। सरस्वती जी का मतलब ज्ञान, बुद्धि, विवेक की देवी, जिसका निवास होता है उत्तर पूर्व में, नॉर्थ ईस्ट में। देवता होता है वहां का बृहस्पति, जिसको कहते हैं हम गुरु। गुरु के बिना थोड़ा ज्ञान मिलता है। और इसका कनेक्शन क्या है? इसका इंटरकनेक्शन है केले के साथ। आज हम इसी के बारे में बात करेंगे, जानना चाहते हैं। बहुत ज़बरदस्त टॉपिक है, आपको कई बातें ऐसी बताऊंगा जिसके बारे में ना आपने कभी सुना और ना कभी कहीं पढ़ा। नमस्कार साथियों, मैं हूं Dr Anand Bhardwaj, आपका जाना पहचाना Vastu Consultant. और आपने देख ही लिया होगा आज का हमारा टॉपिक है केले के बारे में। बहुत बर्निंग टॉपिक, बहुत ज़बरदस्त टॉपिक और ऐसा टॉपिक जिसके बिना यूट्यूब वीडियो में कोई भी जो है चीज़ तब तक नहीं समाहित होगी जब तक कि इसकी पवित्रता, इसकी पॉजिटिविटी के बारे में हम बात ना कर लें। क्यों? क्योंकि इसका जो स्थान होता है वो होता है बृहस्पति का स्थान। केला, केले का पेड़ एक ऐसा, ऐसा पेड़ है, ऐसा पौधा है जिसका कि हर भाग, हर भाग इस्तेमाल होता है। जड़ को नहीं खाया जाता, जड़ को नहीं ले, लेते हैं, लेकिन जड़ के अलावा बाकी लगभग पूरा का पूरा जो पौधा है ये मेडिसिन में काम आता है, खाने में काम आता है, फूड में काम आता है। और आपने बहुत बार देखा होगा इसको प्लेट में इसके पत्ते को बिछाया भी जाता है। जो धार्मिक क्रियाकलाप होते हैं वहाँ पर आपने देखा वेदी के चारों तरफ भी केले का पेड़ लगाया जाता है। और जिसका गुरु यानी बृहस्पति वीक होता है, जहाँ पर कि कंसंट्रेशन की कमी होती है, बच्चे को पढ़ाई में समस्या आती है, वहाँ पर जो केले का पौधा होता है नॉर्थ ईस्ट में, उत्तर पूर्व में लगाने की सलाह दी जाती है। अब हम बात करते हैं केले के उस हिस्से के बारे में जहाँ से Vastu शुरू होता है। साथियों, हमें जब Vastu की बात करनी होती है तो हम ये देखते हैं कि हमारा भला, हमारा बेनिफिट किस चीज़ में है। केले का पौधा बहुत बड़ा कमाल कर सकता है, आपकी लाइफ में परिवर्तन ला सकता है। क्यों? क्योंकि ये आपकी जो है आगे बढ़ने के रास्ते को खोलता है। क्योंकि मैंने बोला था ज्ञान, बुद्धि, विवेक सब कुछ मिलता है हमें केले के पौधे के अपने घर में लगाने से। इसकी कुछ ऊर्जा ऐसी होती है। मैं जब भी पौधों की बात करता हूँ तभी बात करता हूँ उनके ऑरा, ऑरा के बारे में, आभा मंडल के बारे में। और मैंने केले का पौधे का आभा मंडल 20 से 22, 23, 23 फीट तक, 24, 24 फीट तक देखा है फैला हुआ पॉजिटिव ऑरा वाइब्रेशंस। अब क्या करना है आपने, अगर आपको केले का पेड़ लगाना है, पौधा लगाना है, कोई बुरी बात नहीं है। समस्या क्या आपके सामने आई, ये मैंने वीडियो क्यों बनाया, क्योंकि मेरे पास बहुत सारे सवाल ऐसे आए। एक ने कहा सर हमें किसी ने कहा है आकर बोला, कह रहे अपने अपने घर में केले का पेड़ क्यों नहीं लगाया, अगर आपको तरक्की करनी है, पैसा चाहिए, आपको बुद्धि चाहिए, तो बच्चों का संतान चाहिए, तो फिर आपको जो है केले का पेड़ लगाना चाहिए। जैसे ही लगाया, कुछ दिन के बाद, महीने दो महीने के बाद कोई और महानुभाव आए, उन्होंने कहा घर में तो केले का पेड़ होना ही नहीं चाहिए। बड़ी खेचातानी, सारा का सारा जोर जो है ना Vastu वालों का और जितने भी ज्योतिष वाले हैं, जितने भी इस लाइन के अंदर काम करते हैं, सारा का सारा जोर पौधों के ऊपर निकलता है। एक उखाड़ के फेंकता है, एक लगवाता है। अब आपको बताता हूँ क्या होता है, इसकी सच्चाई क्या होती है। केले का जो पत्ता होता है बहुत चौड़ा होता है। रात के टाइम में इसका जो फोटोसिंथेसिस होता है बहुत तेज चलता है। इसका मतलब रात के समय में जब अंधेरा हो जाता है तब इससे कार्बन डाइऑक्साइड ज़्यादा निकलती है और पौधों की तुलना में, इसलिए इसको कभी भी बेडरूम में ना लगाएं, बेड के आसपास इसको नहीं होना चाहिए। अब देखिए गमले में सवाल हमसे पूछते हैं कि सर गमले में लगा लें, हाँ लगा लो, छत पे लगा लो। सबसे पहले आपके मन में ये बात आएगी कि सर हमारे पास नीचे जगह नहीं है, क्या हम छत पे लगा लें? बिल्कुल लगा लो, कोई समस्या नहीं है। लेकिन छत पे भी लगाएंगे या नीचे लगाएंगे, गार्डन में लगाते हैं, कहीं लगाते हैं, तो आप उसको जब भी लगाएंगे तो उसको उत्तर में या पूरब में, उत्तर पूरब की दिशा में ही लगाएंगे। और क्योंकि ये दिशा हल्की होती है, यहाँ पे इसको आपने भारी नहीं होने देना है। साउथ ईस्ट में, दक्षिण पूरब में ना लगाएं, साउथ वेस्ट में तो बिल्कुल भी ना लगाएं, कोई फ़ायदा नहीं। नुकसान नहीं करते पौधे, पर वहाँ आपको कोई लाभ नहीं मिलेगा। उत्तर पश्चिम में न्यूट्रल होता है, ज़ीरो उसको कहते हैं हम, ना तो बुरा ना अच्छा। लेकिन अब उत्तर पूरब की बात आती है तो आपके माइंड में ये बात घूम रही होगी, भारद्वाज जी केले का पेड़ तो बहुत विशाल बड़ा हो जाता है, बहुत ज़्यादा झाड़ी बन जाती है, बहुत फैल जाता है, ऐसा नहीं करने देना। अगर आपने नॉर्थ ईस्ट में, उत्तर पूरब में केले का पेड़ लगाया vastu का बेनिफिट लेने के लिए और बच्चों का जो है ज्ञान बुद्धि विवेक बढ़ाने के लिए, तो आपने ध्यान करना है कि वहाँ पर केले का पेड़ लिमिट में रहना चाहिए, सीमा में रहना चाहिए। इसके पत्ते सूखते रहते हैं, नीचे से गंदगी इकट्ठी होती रहती है, इसको साफ करते रहना है, बहुत घना जंगल आपने नहीं लगाना है। अगर ऐसा ज़रा सा भी आपके माइंड में आ रहा है कि हो सकता है कि कहीं ऐसा ना हो कि थोड़ा बहुत वहाँ पर बड़ा हो जाए, तो उत्तर पूरब के कोने से 10-15 फीट या 5-7 फीट राइट या लेफ्ट, या तो उत्तर पूरब के उत्तर में या उत्तर पूरब के पूरब में भी लगा सकते हैं, बिल्कुल बराबर आपको बेनिफिट मिलेगा। और ये भी मन में नहीं रहेगा कि उत्तर पूरब हमारा भारी हो गया। केले के पेड़ के पास, पौधे के आसपास कोई भी कांटे वाला पौधा नहीं होना चाहिए। देखिए गमले में हमने कहा अगर गमले में लगाते हैं, बहुत सारे ऐसा होता है अगर आपका बृहस्पति वीक होता है, अगर गुरु वीक होता है, तो आपको केले के, के पेड़ की पौधे की पूजा करने के लिए बोला जाता है। ज्योतिष में कोई बुराई नहीं है। इसके बाद आता है दिशाएं। दिशाएं कौन सी होती हैं? मैंने आपको बताया कि साउथ ईस्ट में, दक्षिण पूर्व में ना लगाएं, दक्षिण पश्चिम में ना लगाएं। दक्षिण की जो दोनों तीनों दिशाएं हैं वहाँ पर बिल्कुल ना लगाएं। पश्चिम में चल जाएगा, बहुत अच्छा नहीं है, लेकिन नॉर्थ वेस्ट के अंदर उत्तर पश्चिम में न्यूट्रल और उसके बाद उत्तर में और पूर्व में जाने के बाद उत्तर पूर्व में पॉजिटिव होता है। दिशाओं के बारे में ध्यान कर लेना। ब्रह्म स्थान में जो केले का पेड़ होता है वो नहीं लगाया जाता। हाँ, कोई आपके घर में ऐसा अवसर हो रहा है जब आप वहाँ पर वेदी बना रहे हैं या पूजा के लिए, हवन के लिए, वहाँ पर कोई आप ग्रह अपना हवन कर रहे हैं या ऐसी कोई चीज़ कर रहे हैं और सेंटर के आसपास, ब्रह्म स्थान के आसपास राइट लेफ्ट टेम्परेरी समय के लिए अगर वहाँ पे केला का पेड़ लगाते हैं तो कोई समस्या उसमें नहीं होती है। इसके बाद आता है, देख रहे हैं कैक्टस के पास कभी भी ना हो। सबसे बड़ी गलती केले के पेड़ के साथ में, बहुत बार लोग कहते हैं सर किसी ने हमें बताया कि सर केले का पेड़ लगाओ, पौधा लगाओ, हमने अपने घर में पौधा लगाया, उसके बाद कुछ समस्या आनी शुरू हो गई और फिर बाद में जब चेक किया तो हम ये देखते हैं कि वो कहीं किसी कैक्टस, देखना कैक्टस का पौधा है, कैक्टस का पौधा होता है या और जो कांटे वाले, यहाँ तक कि गुलाब के पास भी अवॉइड करना चाहिए, तुलसी के पास लगा सकते हैं, कोई समस्या तुलसी के पास लगाने में नहीं है, कांटे के पौधे ना हो उसके आसपास है। दूसरी बात, खट्टे फल जैसे कि नींबू का पौधा, नींबू का पौधा हो गया या नीम हो गई, जो खट्टे हैं, कड़वी चीज़ें हैं, उसके आसपास भी थोड़ा सा उसको दूर लगाएं, केले के पौधे को उसके आसपास ना लगाएं तो बेटर रहेगा। इसके बाद हम आगे चलते हैं। ये देखिए विंडो के पास, अगर विंडो के पास लगाते हैं, ड्राइंग रूम की विंडो के पास लगा सकते हैं आराम से, आप अपने किचन की विंडो के पास में, लॉबी की विंडो के पास में, कहीं भी लगा सकते हैं। लेकिन जहाँ पर आपका बेडरूम है, मास्टर बेडरूम खास तरीके से बच्चों का बेडरूम है, उसके बेडरूम के साथ अगर विंडो के साथ लगाते हैं तो ये ध्यान कर लेना कि रात के समय में उस विंडो को आप क्लोज़ कर देंगे, क्योंकि अदरवाइज़ वहाँ से फिर कार्बन डाइऑक्साइड मिलने की संभावना बढ़ जाती है। शुभ होता है या अशुभ होता है, ये फैसला आप मेरे इन सब बातों को सुनने के बाद खुद कर सकते हैं। अशुभ कभी कोई चीज़ नहीं हुआ करती, ये हमारा सोचने का तरीका होता, अनलेस कि उसके पीछे कोई साइंटिफिक लॉजिक ना बनता हो। ये देखिए कैक्टस के आसपास नहीं होना चाहिए इसको। इसके बाद घर के गार्डन में लगा सकते हैं। घर के गार्डन में आपने देखा लगाएं, खूब समस्या, कोई समस्या उसमें नहीं है। वहाँ पे फल आएंगे उसके ऊपर, कोई दिक्कत नहीं है। इसके पत्ते को पूजा में यूज़ कर सकते हैं आराम से, बहुत अच्छा होता है, बहुत ही ज़्यादा शुभ फलदायक होता है। अपने मन से ये सबसे पहले वहम निकालना कि घर में लगाएं ना लगाएं, लगाएं, लगाना चाहते हैं, कोई ज़रूर लगाना नहीं है। ऐसा नहीं कि केले का पौधा लगाएंगे तभी आपका कल्याण होना, ऐसा नहीं है। बट अगर लगाते हैं तो इसको सही जगह में, सही दिशा पे लगाएं और सही अनुपात में लगाएं, उसके जो साइज़ है वो सेम रखें और सफाई ज़रूर रखें। केले के पौधे के आसपास सफाई रहनी ज़रूरी है। साथियों, ऐसा ही होता मेरा हर वीडियो, और आपने अगर मेरे चैनल को आज पहली बार देखा था तो इसको सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। मेरा हर वीडियो बहुत ज्ञान से भरा होता है और उसमें मैं वो पॉइंट लेता हूँ जिन पॉइंट को आप ढूंढते रहते हैं लेकिन आसानी से आपको नहीं मिलते। बताता हूँ हर बात को लॉजिक के साथ। अगले वीडियो में फिर आपसे मुलाकात करूँगा, तब तक के लिए दें आप मुझे इजाज़त। नमस्कार, धन्यवाद।